वेलकम डियर स्टूडेंट्स, आपका फिर से स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आ गया हूँ कक्षा 9वीं सामाजिक विज्ञान का अध्याय 3, नात्सीवाद और हिटलर का उदय। इस पाठ का नाम है। इसके मैं आपके लिए महत्वपूर्ण प्रश्नों के उत्तर लेकर आ गया हूँ। मैं आपको बहुत ही अच्छा समझाऊंगा, आपको ध्यानपूर्वक समझना है और इन्हें तुरंत याद कर लेना है। तो चलिए अब हम वीडियो को बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो आप हमारे चैनल को Subscribe कर लेना, साथ ही में यदि आपको वीडियो पसंद आए तो आप हमारे वीडियो को लाइक कर देना। चलिए अब हम वीडियो को बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो चलिए छात्रों, सबसे पहले हम इनके अतुल्य लघु प्रश्नों के उत्तर को सोल्व कर लेते हैं। तो देखिए छात्रों, यहाँ पर पहला प्रश्न है आपको, मित्र राष्ट्रों का नेतृत्व करने वाले कौन से राष्ट्र थे? अभी मित्र राष्ट्र क्या होता है? ऐसा राष्ट्र अर्थात जो भी राष्ट्र मित्र थे, एक दूसरे के मित्र थे, हम उन्हें मित्र राष्ट्र भी कह सकते हैं। तो इनका नेतृत्व करने वाले कौन से राष्ट्र थे, अर्थात जो मित्र राष्ट्र थे उनके लीडर कौन थे? तो इसका आंसर में आप लिखेंगे, मित्र राष्ट्रों का नेतृत्व शुरू में ब्रिटेन और फ्रांस के हाथों में था, है ना। ब्रिटेन और फ्रांस मित्र राष्ट्रों का नेतृत्व कर रहे थे शुरू में। 1941 में सोवियत संघ और अमेरिका भी इस गठबंधन में शामिल हो गए। शुरू में ब्रिटेन और फ्रांस ने मित्र राष्ट्रों का नेतृत्व किया और उसके बाद 1941 में अमेरिका और सोवियत संघ भी इस मित्र राष्ट्रों के नेतृत्व में शामिल हो गए। उम्मीद है आपको समझ में आ रहा होगा। चलिए अब हम देखते हैं प्रश्न 2, नात्सी शब्द की उत्पत्ति कैसे हुई? तो दोस्तों यहाँ पर आपको बताना कि नात्सी शब्द कैसे उत्पन्न हुआ। तो देखिए, जो नात्सी शब्द था जर्मन भाषा के, ठीक है, नात्सी शब्द, ठीक है, हिटलर की पार्टी थी, उसका नाम था नात्सीवाद, है ना। हिटलर की पार्टी का नाम क्या था? नात्सीवाद। तो जो, जो भी इस पार्टी में काम करते थे उन लोगों को नात्सी ही कहा जाता था। तो यहाँ पर यही लिख देंगे आप, नात्सी ही शब्द जर्मन भाषा के नात्सीवाद के प्रारंभिक अक्षरों को लेकर बनाया गया है। अर्थात यहाँ पर इतना बड़ा शब्द है, उसका सिर्फ इतना शब्द को लेकर नात्सी शब्द बना है। नात्सीवाद शब्द हिटलर की पार्टी के नाम का पहला शब्द था, इसलिए इस पार्टी के लोग को नात्सी कहा जाता था, है ना। हिटलर की पार्टी कौन थी? नात्सीवाद थी। तो जो भी इस पार्टी में काम करते थे उन्हें शॉर्ट फॉर्म में क्या कह देते थे? नात्सी कह देते थे। अब देखिए, हम देखते हैं अगला प्रश्न। अब देखिए हमारा नेक्स्ट प्रश्न है, प्रोपेगेंडा का क्या अर्थ है? तो देखिए हमारे भारत में या फिर कोई भी विदेश में कई जो पार्टी होती है, राजनीतिक दल होते हैं, वे प्रचार प्रसार करते हैं, कई सारे गाड़ी घुमाते हैं, ठीक है, कई सारे भाषण देते हैं, कई सारे पोस्टर छपवाते हैं और फिर कई सारे स्टार लोग को बुलाते हैं उनका उन उनकी पार्टी का प्रचार प्रसार करवाने के लिए। भारत में भी दो प्रमुख पार्टी है, वे भी इस प्रकार से प्रचार करवाती है। तो अर्थात प्रोपेगेंडा का क्या अर्थ होता है कि किसी भी राजनीतिक दल द्वारा किया जाने वाला प्रचार। तो यहाँ पर आप यही लिख देंगे जनमत को प्रभावित करने के लिए किया जाने वाला एक खास तरह का प्रचार। और किसके माध्यम से होता है ये? पोस्टर, फिल्मों और भाषणों आदि के माध्यम से होता है। उम्मीद है आपको समझ में आ रहा होगा। चलिए अब हम देखते हैं चौथा प्रश्न, कंस्ट्रक्शन कैंप क्या थे? तो देखिए कंस्ट्रक्शन कैंप किसे कहते हैं? ऐसे स्थान जहां बिना कानूनी प्रक्रिया के लोगों को कैद रखा जाता था, जहां पर कानून की प्रक्रिया को आवश्यक नहीं माना जाता था। और ऐसे कंस्ट्रक्शन कैंप बिजली का करंट दौड़ते कटीले तारों से घिरे रहते थे, अर्थात वहां पर यदि कोई दूसरा व्यक्ति जाता था तो उन्हें करंट लगने का डर लगा रहता था। तो ऐसे स्थान को हम क्या कहते थे दोस्तों? कंस्ट्रक्शन कैंप कहते थे, जहां पर कानूनी प्रक्रिया की आवश्यकता नहीं होती थी, कानूनी प्रक्रिया के बिना लोगों को कैद रख सकते थे। अब देखिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाइट ऑफ ब्रोकन ग्लास के नाम से किस घटना को याद किया जाता है? तो देखिए नाइट ऑफ ब्रोकन ग्लास अर्थात हम इसे कह भी सकते हैं वह रात जब वह रात जब गिलास को तोड़ा गया था। ब्रोकन यानी होता है तोड़ना, गिलास यानी कांच भी कह सकते हैं। तो देखिए होता क्या है, एक बार नवंबर 1938 में एक जो मतलब कि भयानक जो दल था उन्होंने यहूदी, यहूदी एक समाज था, यहूदी कौन था? एक समाज था, उनकी संपत्ति को तहस नहस कर दिया, बहुत सारी लूट कर दी गई, उनके घरों पर हमले कर दिए गए, वहाँ पर कई सारे कांच को तोड़ दिए गए, कई सारे दरवाजे को तोड़ दिए गए, उनके प्रार्थना घर, उनके मंदिरों को जला दिया गया और उन्हें गिरफ्तार भी कर लिया गया। तो इस घटना को हम नाइट ऑफ ब्रोकन ग्लास के नाम से याद रखते हैं, है ना। आपको इस शब्द का अर्थ समझना है, नाइट ऑफ ब्रोकन ग्लास अर्थात वह रात जब गिलास को तोड़ा गया था या फिर कांच को तोड़ा गया था या फिर एक प्रकार से हम कह सकते हैं नष्ट किया गया था पूरे समुदाय को। अब देखिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न छठवां है, नार्डिक जर्मन आर्य कौन थे? तो देखिए यहाँ पर आपको बताना है कि नार्डिक जर्मन आर्य कौन थे। तो देखिए नार्डिक जर्मन आर्य, आर्य को बताने जा, आर्य जो भी समाज है उनमें जो लोग रहते थे उनको बताने वाली एक शाखा का नाम था। ये लोग उत्तरी यूरोपीय देशों में रहते थे और जर्मन या मिलते जुलते मूल के लोग थे। जो आर्य लोग थे ना, वे जर्मन या फिर उनके जैसे ही मिलते जुलते लोग थे। युंग फोक से अर्थ बताइए, ठीक है। तो युंग फोक का अर्थ होता है, युंग फोक 14 साल से कम उम्र वाले बच्चों के लिए नाजी युवा संगठन होता था।
प्रश्न आठवां है, जिप्सी व घेटो का अर्थ बताइए। तो देखिए जिप्सी हम कैसे कहते हैं, जिप्सी के नाम से जो लोग होते हैं वह वह श्रेणीबद्ध से किए गए उनकी समूहों की अपने खुद की सामूहिक सामुदायिक पहचान होती थी। अर्थात जो जिप्सी जिप्सी नाम, नाम में जो भी लोग आते थे, जिप्सी श्रेणी में जो भी लोग आते थे, उनकी अपने खुद की सामुदायिक पहचान होती थी। वे अपनी सामुदायिक पहचान बता सकते थे। उन्हें कहीं भी घूमने फिरने का अधिकार था, अपनी जाति बताने का अधिकार था। लेकिन जो घेटो लोग थे उनको समुदाय से अलग अलग करके रखा जाता था। अर्थात इसमें एकदम डिफाल्टर किस्म के लोग आते थे, उन्हें अलग करके रखा जाता था। जिप्सी समुदाय अलग था और घेटो समुदाय अलग था, अर्थात हम इसे श्रेणी भी कह सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से दोस्तों मैंने आपको अति लघु प्रश्नों को अच्छे समझा दिया हूँ। आपको उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। यदि आपको समझ में आ गया तो आप इसे तुरंत याद भी कर सकते हो। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।